विद्यार्थियों, प्राचीन भारतीय इतिहास की डिजिटल कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत। मैं डॉक्टर इकबाल, सहाचार्य इतिहास भाग, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। मैं आशा करती हूँ कि आप सब परिवार सहित सकुशल होंगे। हम आज पढ़ने जा रहे हैं त्रिकोणीय संघर्ष के विभिन्न चरणों के बारे में और उसके क्या परिणाम रहे उसके बारे में। विद्यार्थियों, सम्राट हर्षवर्धन के बाद का जो काल है, उस युग की सबसे अधिक महत्वपूर्ण घटना है कन्नौज पर अधिकार के लिए पालों, प्रतिहारों और राष्ट्रकूटों के बीच लंबे समय तक चलने वाला संघर्ष। चूँकि इस संघर्ष में मैंने बताया था आपको कि तीन शक्तियाँ भाग ले रही थी, इसलिए इसको त्रिकोणात्मक संघर्ष या त्रिपक्षीय या त्रिगुट संघर्ष भी कहा जाता है। राजस्थान तथा मध्य भारत में प्रतिहारों ने, बंगाल में पालों ने और दक्षिण में राष्ट्रकूटों ने अपनी शक्ति उस समय तक स्थापित कर ली थी। कन्नौज का महत्व उस समय वही था जो प्राचीन काल में पाटलिपुत्र का था और ये सभी राजवंश इस पर अपना आधिपत्य स्थापित करके अपनी प्रतिष्ठा को बढ़ाना चाहते थे। यानी ये मूल कारण था जो इस संघर्ष की वजह बना। इसके फलस्वरूप उस त्रिकोणात्मक संघर्ष की शुरुआत हुई जो लगभग सात सौ तिरासी ईस्वी से 915 ईस्वी तक चला। ऐसा माना जाता है कि ये जो संघर्ष है वो दीर्घकालीन था और इसके परिणाम भी दीर्घकालिक साबित हुए और इसने इन तीनों शक्तियों को कमज़ोर बना दिया और उसकी वजह से उत्तर भारत पर, उत्तर पश्चिम क्षेत्र से विदेशी आक्रमण कार्यों को आने का मौका मिला। तो विद्यार्थियों, चूँकि ये संघर्ष काफ़ी लंबा है, ये माना जाता है कि लगभग 200 साल तक ये संघर्ष चलता रहा, तो ऐसी स्थिति में हम इस संघर्ष को अनेक चरणों में विभाजित करेंगे। मोटे तौर पर इसको हम तीन चरणों में विभाजित करके इसका अध्ययन करेंगे। चूँकि लंबी अवधि में अलग-अलग वंशों में अलग-अलग शासकों ने शासन किया और उनके संघर्ष भी जो शामिल थे शासकों के वो बदलते रहे। तो जो इसका पहला चरण है उसकी मैं शुरुआत करती हूँ। इस समय जो शुरुआत हम करेंगे तो तब अवंती का जो प्रतिहार वंश का जो राजा है वो वत्स राजा था, जिसने 780 से 805 ईस्वी तक शासन किया और इसने सात सौ तिरासी ईस्वी के लगभग कान्यकुब्ज पर आक्रमण किया और कान्यकुब्ज के जो शासक था, कन्नौज का शासक इंद्रायुध को अपने प्रभाव में उसने ले लिया और इस समय बंगाल में पाल वंश का प्रतापी राजा धर्मपाल राज्य कर रहा था। इसने प्रतिहार नरेश वत्सराज को चुनौती दी, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों पक्षों में युद्ध हुआ।
और इस युद्ध में वत्सराज विजयी रहा। प्रतिहार व पाल वंश के मध्य युद्ध के जो स्रोत हैं उसमें राधनपुर दानपत्र और वनी डिंडोरी लेख और पृथ्वीराज विजय से हमें ये जानकारी मिलती है। अब इस द्विपक्षीय संघर्ष में तीसरे पक्ष का आगमन होता है विद्यार्थियों, और राष्ट्रकूट नरेश ध्रुव, जो कि उस समय दक्षिण भारत की एक शक्तिशाली शक्ति थी, उसने उत्तर भारत पर आक्रमण किया और उसने प्रतिहार नरेश वत्सराज को पराजित कर दिया। और वत्सराज को भागकर जो है मरुस्थल में यानी राजस्थान में शरण लेनी पड़ी। इसके बाद धर्मपाल यानी पाल वंश की बारी आई और ध्रुव ने धर्मपाल को गंगा यमुना के द्वाब में पराजित कर दिया। तो विद्यार्थियों, इस चरण में हमने देखते हैं कि जो ध्रुव है राष्ट्रकूट नरेश, वह सबसे शक्तिशाली साबित होता है। लेकिन उत्तर भारत की विजय के पश्चात ध्रुव वापस अपने राज्य लौट जाता है, क्योंकि उसके वहाँ पर विद्रोह की संभावनाएँ उसके अपने राज्य में हो जाती है। अब इसके बाद जो है तीसरा द्वितीय चरण जो है संघर्ष का शुरू होता है विद्यार्थियों, और धर्मपाल जो है उसने कान्यकुब्ज पर आक्रमण कर दिया और वहाँ के राजा इंद्रायुध को सिंहासन से उतार दिया और उसका जो प्रतिद्वंदी था चक्रायुध, जो कि उसका भाई था, उसको कान्यकुब्ज का राजा बना दिया। इसके पश्चात कान्यकुब्ज में उसने एक विशाल दरबार का आयोजन किया। ऐसा लगता है कि धर्मपाल कुछ समय के लिए उत्तरी भारत का सबसे शक्तिशाली सम्राट बन गया था। इसके बाद हम इसी संदर्भ में जो गुजराती लेखक है सोडल, वो अपनी रचना उदय सुंदरी कथा में धर्मपाल को उत्तरापथ स्वामीन कहता है। इसका मतलब उत्तर भारत का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था उस समय? धर्मपाल। इसके बाद विद्यार्थियों, संघर्ष के तीसरे चरण में हम चलते हैं और इसमें जो शुरुआती संघर्ष है वो प्रतिहार वर्सेस राष्ट्रकूट के बीच में होगा। 805 ईस्वी में वत्सराज जो प्रतिहार नरेश था उसकी मृत्यु हो गई और उसका पुत्र नागभट द्वितीय गद्दी पर बैठा, जिसका शासनकाल 805 से 833 ईस्वी था। और इस समय दक्षिण में राष्ट्रकूट नरेश गोविंद तृतीय का शासन था और गोविंद तृतीय ने जो है नागभट द्वितीय पर आक्रमण किया और उसे पराजित भी किया। और इसके बाद में धर्मपाल और जो कि धर्मपाल जो कि पाल वंश का राजा था और गोविंद तृतीय के बीच में संघर्ष होता है, यानी पाल वर्सेस राष्ट्रकूट वंश। बंगाल नरेश धर्मपाल वे उसका जो संरक्षित कन्नौज नरेश था चक्रायुध, उन्होंने स्वयं ही गोविंद तृतीय की अधीनता को स्वीकार कर लिया। इस प्रकार गोविंद तृतीय के नेतृत्व में एक बार फिर राष्ट्रकूट वंश ने उत्तर भारत को पदाक्रांत कर दिया, यानी उसको पूरी तरह जो है पराजित कर दिया। परंतु वह भी ध्रुव की तरह ही पुनः दक्षिण भारत लौट गया।
और इसके बाद गोविंद तृतीय की अनुपस्थिति का लाभ उठाते हुए नागभट द्वितीय ने कन्नौज पर आक्रमण किया और चक्रायुध को पराजित कर दिया। कन्नौज पर उसने अधिकार भी कर लिया। इसके बाद कन्नौज जो है प्रतिहार राज्य की राजधानी बन गया। और चक्रायुध की पराजय का समाचार सुनकर धर्मपाल, जो कि पाल वंश का राजा है, ने प्रतिहार नरेश नागभट द्वितीय के खिलाफ युद्ध की घोषणा की, परंतु धर्मपाल भी पराजित हुआ। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो तृतीय चरण है त्रिवंशीय संघर्ष का, उसमें नागभट द्वितीय को सबसे अधिक लाभ हुआ और वह उत्तरी भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बन बैठा। इसके बाद विद्यार्थियों हम बात करें चौथे चरण की, तो तीसरे चरण में तो जैसा कहा कि प्रतिहार नरेश नागभट उत्तर भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बन गया। तो जो चौथा चरण है उसमें क्या परिवर्तन आते हैं, तो उसमें हम देखें कि जो अगले वाले चरण में ये है कि नागभट और धर्मपाल का तो हमने देखा कि युद्ध हुआ जिसमें धर्मपाल पराजित हुआ और नागभट का जो राज्य है वो राजस्थान से बिहार तक पहुंच गया। और गोविंद तृतीय जो राष्ट्रकूट नरेश है उसकी 814 ईस्वी में मृत्यु हो जाती है और नागभट द्वितीय को इसमें सबसे ज़्यादा सफलता मिलती है। नया राष्ट्रकूट राजा जो अमोघ वर्ष है वो अल्पायु है, लगभग तेरह चौदह साल का ही था और उससे नागभट का सामना करने की आशा नहीं की जा सकती थी। इस प्रकार नागभट द्वितीय अपने समस्त विरोधियों को हराने में समर्थ हुआ। इसी कारण उसे 815 ईस्वी में पुष्कल शिलालेख में परम भट्टारक, महाराजाधिराज, परमेश्वर, नागभट देव आदि विभूषि विभू विभू, जो है उपाधियों से विभूषित किया गया है। इसके बाद हम पहुंचाते हैं पांचवें चरण में। इस चरण में जो प्रतिहार नरेश विद्यार्थी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, रामभद्र जो है प्रतिहार नरेश था और उसने मात्र तीन वर्ष तक शासन किया और वह कमजोर शासक साबित हुआ। बंगाल में इस समय जो है देवपाल का शासन था और देवपाल के सेनापतियों ने उसके साम्राज्य के पूर्वी भाग की शांति को भंग किया तथा रामभद्र से मुंगेर को वापस छीन लिया। राष्ट्रकूट नरेश अमोघ वर्ष भी इस समय कठिनाइयों से घिरा हुआ था। उपरोक्त दोनों राजवंशों को कठिनाइयों में घिरा पाकर पाल वंश का शासक देवपाल जो है उसने उत्कलों के वंश को समाप्त किया, हूणों के दर्प को उसने भंग कर दिया तथा द्रविड़ों और गुर्जरों के अभिमान को भी समाप्त कर दिया। विद्यार्थियों या द्रविड़ों से तात्पर्य है राष्ट्रकूट वंश से और गुर्जरों से तात्पर्य है गुर्जर नरेश रामभद्र से। इस प्रकार देवपाल 815 से 855 ईस्वी जो उसका शासनकाल है के समय में पाल वंश की कीर्ति चरम सीमा पर पहुंच गई थी। उसका शासन आसाम से लेकर कश्मीर तक, सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र तक और हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत तक फैला हुआ था।
विद्यार्थियों, इसके बाद हम बढ़ते हैं छठे चरण की ओर। इस समय जो है प्रतिहार नरेश है मिहिर भोज, जिसने 836 से आठ सौ नवासी ईस्वी तक शासन किया, यानी उसका शासनकाल बहुत ज़्यादा लंबा, लगभग तिरपन साल रहा। और उसके समय से प्रतिहारों के इतिहास में एक स्वर्णिम अध्याय की शुरुआत होती है। कुछ ही सालों में उसने अपनी स्थिति को मजबूत कर हिमालय की तराई तक का प्रदेश अपने अधिकार में कर लिया। इसके बाद उसने बंगाल के राजा देवपाल को पराजित करने का निश्चय किया। कहा जाता है कि देवपाल ने गुर्जरों के राजा का घमंड चूर किया। देवपाल के बाद पाल वंश में यानी बंगाल में विग्रहपाल, नारायण पाल, राज्यपाल, गोपाल द्वितीय और विग्रहपाल द्वितीय गति पर बैठे। लेकिन विद्यार्थियों, इनमें से कोई भी राजा भोज का यानी मीर भोज का सामना करने के योग्य नहीं था। पालों पर राजा भोज की विजय का उल्लेख अनेक लेखों में हमें मिलता है। वहीं दक्षिण में राष्ट्रकूट सिंहासन पर अमोघ वर्ष के बाद कृष्ण द्वितीय बैठा और उसे जो है प्रतिहारों से युद्ध करना पड़ा। आठ सौ छियासी ईस्वी में उज्जैन में प्रतिहारों और राष्ट्रकूटों में युद्ध हुआ और इसमें प्रतिहार जो है राजा भोज पराजित हुआ ऐसा माना जाता है, लेकिन बाद में उसने राष्ट्रकूट राजा को हराया। इस प्रकार प्रतिहार वंश में मीर भोज का शासन जो इस समय था और ये संभवतः दोनों ही मालवा पर अधिकार करना चाहते थे। भावनगर अभिलेख विद्यार्थियों में ये कहता है कि भोज ने नर्मदा नदी को पार करके कृष्ण राज को पराजित किया। ये कृष्ण राज ही कृष्ण द्वितीय था। इसके विरुद्ध बेगुभ्रा ताम्रपत्र का कहना है कि राष्ट्रकूटों ने उज्जैन में भोज को पराजित किया। इस प्रकार परस्पर विरोधी विवरणों से भी यही स्पष्ट होता है कि इनमें निर्णायक युद्ध नहीं हुआ। इसके बाद प्रतिहार वंश की गद्दी पर महेंद्र पाल बैठा और मीर भोज का जो पुत्र है वह अपने पिता की तरह ही उसने जो है अपने प्रतिहार राज्य को शक्तिशाली बनाया। महेंद्र पाल के अभिलेख बंगाल एवं बिहार के क्षेत्रों से प्राप्त होता है होते हैं। इससे ये स्पष्ट है कि उसके काल में प्रतिहार शक्ति अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई थी। उसका उत्तराधिकारी महिपाल प्रथम था और इसको राष्ट्रकूट शासक इंद्र तृतीय ने पराजित किया तथा उसने कन्नौज को नष्ट भ्रष्ट कर दिया। इंद्र तृतीय के बाद राष्ट्रकूट वंश पतन की ओर शीघ्रता से बढ़ता चला गया। प्रतिहार नरेश महिपाल ने राष्ट्रकूटों की निर्भरता का लाभ उठाया तथा पुनः कन्नौज पर अधिकार कर लिया और महिपाल प्रथम के बाद विद्यार्थियों प्रतिहार वंश में दुर्बल शासक हुए। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि काफ़ी लंबे समय तक जो है आ, ये त्रिपक्षीय संघर्ष चला और इसके परिणाम भी जो है काफ़ी दीर्घकालिक रहे, क्योंकि हम देख रहे हैं कि तीन शक्तियाँ जो कि उत्तर भारत की दो प्रमुख शक्तियाँ हैं, प्रतिहार और पाल, वहीं दक्षिण की जो प्रमुख शक्ति है राष्ट्रकूट, वो समय समय पर जो है युद्ध करती रही। इसका परिणाम ये हुआ कि उनकी जो है शक्ति कमज़ोर हुई और इसके परिणाम जो है अंततोगत्वा हमारे देश के लिए हानिकारक साबित हुए, क्योंकि इससे जो है सीमा की ओर ये लोग ध्यान नहीं दे पाए और इनकी सैनिक शक्ति भी कमज़ोर हुई, आर्थिक शक्ति भी कमज़ोर हुई और उसका परिणाम ये निकला कि जल्द ही उत्तर पश्चिम क्षेत्र से तुर्कों के आक्रमणों की शुरुआत भारत में हो जाती है और भारत जो है धीरे धीरे जो है तुर्कों के चंगुल में जाता नज़र आता है। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, त्रिकुट संघर्ष के जो कारण रहे और कन्नौज पर अधिकार को लेकर ये हुआ, लेकिन इसके परिणाम पूरे जो है देश के लिए नुकसानदेह साबित हुए, क्योंकि इसने इन तीनों शक्तियों को जो एकजुट होकर विदेशी शक्तियों का सामना कर सकती थी, उस शक्ति का प्रयोग इन्होंने आपस में लड़कर किया। परिणामतः तीनों ही शक्तियाँ न केवल राजनीतिक बल्कि सैन्य, आर्थिक और सामाजिक दृष्टि से भी जो है कमज़ोर हुई और विदेशी आक्रमणों का सामना इनमें से बाद में कोई भी नहीं कर पाया। धन्यवाद।